बड़ी बड़ी बातें मेरी तो समझ में नहीं आती भाई, मैं इतना पढ़ाई लिखा नहीं, आप लोगों के पास बौद्धिक चेतना ज्यादा है। मैं फिर प्रैक्टिकल बात कहूं, कांग्रेस को बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए यूपी में, यूपी से बाहर सेमिनार करो। यूपी में कोर क्वेश्चन ये है, अमेठी, रायबरेली, सुल्तानपुर, ये जो गांधी पट्टी थी किसी जमाने में, यहां आपका तंबू उखड़ गया। बात कड़वी है लेकिन सच्ची है। क्या यहां आपका तंबू गड़ सकता है तो इंडिया जापान सब ठीक है, और नहीं गड़ा तो सब फेल। वायनाड से नहीं चलेगी यूपी ना, यहां जूझना पड़ेगा। साहस है तब तो ठीक, और नहीं तो Twitter पर ट्वीट करने से नहीं होगा कि दिस है और दैट है, अंग्रेजी है, हिंदी है, और दिनकर जी की कविता और निराला जी की कविता लिखने से बात नहीं बनेगी कि सिंहासन खाली करोगे जनता आती। सब बात ठीक है, सिंहासन खाली खाली हो जाएगा, दिनकर जी लिख गए। अरे हमें यह तो बताओ राहुल गांधी अमेठी लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, और अगर नहीं लड़े तो akhilesh yadav के साथ पदयात्रा करे और चाहे ऑटो यात्रा करे, उससे क्या फर्क पड़ेगा? जनता कहेगी आप तो अमेठी छोड़ के चले गए, आपको संघर्ष नहीं करना चाहिए था वहां, आपके पुरखों की जमीन थी, आप वायनाड चले गए। बोले वहां का जाति समीकरण ठीक है, मजहबी समीकरण ठीक है, वहां से चुन चुन के आ जाएंगे। जिस उत्तर प्रदेश ने आपको इतना दिया, इसलिए मैं इन हाइपोथेटिकल बातों में यकीन नहीं रखता। थीसिस पर चुनाव थोड़ी ना होता, कोई शोध पत्र थोड़ी ना है चुनाव, न रिसर्च का काम है। आदमी कहेगा कि भैया अब नसीमुद्दीन कहने पर तो क्या वोट दें, और खाबरी कहने पर क्या वोट दें, और, और नकुल दुबे कहने पर क्या वोट देंगे, राहुल गांधी तो चले ही गए। इस प्रश्न का उत्तर कौन देगा? नकुल दुबे देंगे? कौन देगा इसका उत्तर? नहीं कोई देगा ना। मूल प्रश्न वो है, भाषण आप कितना भी दे लो। दूसरी चीज मैं कहूंगा कि अजीत सिंह का 19 में हारना, इलेक्शन को जो लोग इलेक्शन के न्यूएंसेस को, इलेक्शन के डिफरेंट शेड्स का अध्ययन करते हैं, उनके लिए टेस्ट केस है। इतना विकट गठबंधन, मायावती, समाजवादी पार्टी, आरएलडी एक साथ, और अजीत सिंह हार गए कहां से? जाट हार्टलैंड से। समझना पड़ा। तीसरी बात, जो बात मैंने गुड्डू जमाली के नाम से कही, आज आप लोग कुछ भी कह लो उससे फर्क नहीं पड़ता, वो तो आ, सामने आते हैं गणित।
समाजवादी पार्टी 2017 का विधानसभा चुनाव था। ये बात मैं विधायक, सांसद, प्रवक्ता, नेताओं के हवाले से नहीं बता रहा। सपा की टॉप लीडरशिप के साथ बैठ के जो तथ्य सामने आया था वो रख रहा हूँ। मैंने एक बार और पहले भी रखा था। जब देखा गया कि भाई नापजोक करो मनोज यादव, तो पता लगा सौ सीटें ऐसी थीं जहाँ सपा का और बसपा का दोनों का मुस्लिम उम्मीदवार लड़ा और दोनों हार गए सत्रह में। ठीक है ना, वो सच्चाई आज भी है। गुड्डू जमाली ने इस बात को प्रूव कर दिया था। नाम इंडिया रखो और चाहे कुछ रखो, गुड्डू जमाली टाइप का जो फैक्टर है वो तो उत्तर प्रदेश की राजनीति में प्रिवेल करेगा, उसको कैसे आप काउंटर कर दोगे? मायावती के पास लास्ट इलेक्शन जो है उसमें उनके पास लोकसभा में तेरह परसेंट वोट था। तेरह परसेंट वोट बड़ा वोट होता है मित्र। वो जीत ना पाए, हरा तो सकते ही है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में उसका तोड़ क्या है? कुछ तो होना चाहिए ना। वो ऐसा संभव नहीं कि राहुल गांधी के ट्वीट करने से जनता मान लेगी ना, या akhilesh yadav के कुछ कह देने से मान लेगी, नहीं। मानती होती तो रामपुर में और आजमगढ़ में नहीं मान लेती, नहीं माना ना। वहाँ ढाई पौने तीन लाख वोट मिला गुड्डू जमाली को, ढाई पौने तीन लाख। वहाँ लोकतांत्रिक ताकतें नहीं थी, थी ना। वहाँ सेकुलर फोर्स नहीं थी, थी ना। फिर लाख टके का सवाल तो ये है, बाकी सब तो बौद्धिक व्यायाम है। और अलायंस उन्नीस का चुनाव सामने रखकर सीट मिले तो, और 22 का विधानसभा चुनाव रख, सामने रख के सीट डिस्ट्रीब्यूशन हो इंडिया में, यूपी में, दोनों ही स्थितियों में कांग्रेस के लिए संकट की स्थिति है कि नहीं है? चाहे विधानसभा का क्राइटेरिया लागू हो और चाहे लोकसभा का लागू हो। क्या कांग्रेस अपने जीवन के अब तक के सबसे न्यूनतम स्कोर को स्वीकार कर लेगी? और नहीं तो यह akhilesh yadav के लिए मुश्किल हो जाएगा कि कांग्रेस के इस प्रदर्शन पर उसको 20 सीट दे दे लड़ने के लिए। यह बड़ा पेच है। इसीलिए मैं कहता था यूनिटी Twitter पर कर लेना सरल है, जब आप उसको जमीन पर ले जाते हैं, इलेक्शन मैनेजमेंट में उतारते हैं उस यूनिटी को, तो फिर समस्याएँ आती हैं। ये कह देना सरल है कि एक के खिलाफ एक लड़ेगा, तब तो पूरी कुर्बानी हो जाएगी।
कांग्रेस के साथ, क्योंकि 19 का चुनाव भी उसके लिए अच्छा नहीं था, राहुल गांधी खुद ही हार गए थे, और 22 का चुनाव भी बहुत ही खराब रहा, दो प्रतिशत वोट आया। दो प्रतिशत वोट पर आप क्या शेयर मांगेंगे? अच्छा, आप राष्ट्रीय पार्टी हैं, आप इंडिया के ए, लीड पार्टनर हैं, तो आपके लिए यह भी ठीक नहीं होगा कि आप दो सीट लोकसभा की लड़ो, तीन सीट लड़ो। ये एक बड़ा पेच आएगा। और आ, मुझे लगता है कि आ, इसमें जो टकराव होगा वो एक बार उत्तर प्रदेश की जमीन पर इस विपक्षी कुनबे के भीतर महत्वाकांक्षाओं का टकराव पैदा करेगा, क्योंकि बहुत मुश्किल है कि कांग्रेस को दो सीट, चार सीट, पांच सीट पर लड़ने के लिए वो अपने को संतुष्ट करे। वो जीते न जीते, लेकिन उसका मिजाज पुराने जमींदार जैसा है। ये एक बड़ा संकट आएगा। इसीलिए मैंने कहा कि इस आप संजय निषाद को संतुष्ट कर सकते हो, ओम प्रकाश राजभर को दो सीट पर मना सकते हैं, अनुप्रिया पटेल की पार्टी को मना सकते हैं, पल्लवी पटेल की पार्टी को एक सीट पर भी मना सकते हैं, क्या संतुष्ट हो जाएंगे। लेकिन कांग्रेस तो नहीं होगी ना। और आज की तारीख में स्थिति यह है कि कांग्रेस से ज्यादा वोट शेयर उत्तर प्रदेश में अनुप्रिया पटेल की पार्टी के पास है। बात अटपटी है लेकिन सच्ची है, ज्यादा विधायक हैं उनके। इसलिए मैं कहता हूं देश में एनडीए कैसा करेगा नहीं करेगा वो अलग बहस का विषय है। उत्तर प्रदेश में सब कुछ इस बात पर आकर टिकेगा कि मायावती कैसे अपने पत्ते जमीन पर उतारती हैं, एक। दूसरा, akhilesh yadav की स्वीकार्यता कितनी बढ़ी। इन दो चीजों पर आकर टिकेगा इंडिया का उत्तर प्रदेश में चुनावी भविष्य।